नमस्कार दोस्तों, आप सबों को Advocate Prabhakar Jha का प्यार भरा नमस्कार। अभी तक हम लोगों ने देखा है मेंटेनेंस के एपिसोड में कि किन किन कंडीशन में Wife को मेंटेनेंस नहीं दिया जा सकता है। तो सारे कंडीशंस हमने बताए थे। यदि कोई आज नया है तो मेरा लास्ट वीडियो देखे तो आपको पता चल जाएगा कि क्या-क्या शर्त है। यदि वह शर्त फुलफिल होगा तो Wife को मेंटेनेंस ऑर्डर उनके फेवर में नहीं दिया जाएगा। तो आज के एपिसोड में हम लोग देखते हैं कि आखिर मेंटेनेंस का जो अमाउंट मांगती है Wife, तो क्या वह जितना मांगती है उतना कोर्ट ऑर्डर पास कर देता है क्या? आंसर इज नो। तो बात यह आती है कि अमाउंट आखिर कितना हो, कितना तक उसको दिया जा सकता है। तो इसी पे हम लोग आज डिस्कस करेंगे कि अमाउंट कितना तक दिया जा सकता है। तो मैं आपको बता दूं कि जो हमारा एक्ट है जिससे ये गाइडेड होता है 125 CrPC क्रिमिनल प्रोसीजर, उसमें अमाउंट के बारे में कोई भी वर्णन नहीं है। कहीं पे भी यह नहीं लिखा गया है कि Wife यदि क्लेम करेगी तो इतना अमाउंट या 50%, 25%, 75% एटसेट्रा, कुछ भी अमाउंट के बारे में चर्चा नहीं है। अब आइए वह लोग जो मेरे से क्वेश्चन पूछे हैं कि सर कितना तक हम अमाउंट मेरी Wife को दे सकते हैं, यदि वो मांगती है तो कितना तक ऑर्डर को जो है कोर्ट कर देगी उसको पे करने के लिए। तो उससे पहले थोड़ा सा बैक जाते हैं और हर उन Wife को और उन हस्बैंड को आज मैं बता दूं कि 125 CrPC में किसको किसको राइट दिया गया है मेंटेनेंस का डिमांड करने के लिए। तो आइए आज के कंफ्यूजन को क्लियर करते हैं। पहला राइट Wife, चिल्ड्रेन या पेरेंट्स। और हाँ, एक चीज और, कोई प्रायोरिटी नहीं है कि पहला Wife को मिलेगा, दूसरा बच्चों को मिलेगा, थर्ड में पेरेंट्स मिलेगा, ये प्रायोरिटी नहीं है। ये एज ए होल देखिए, जिस किसी को भी मेंटेनेंस नहीं मिलेगा वह पिटीशन फाइल कर सकता है। पेरेंट्स अपने बच्चे के, अपने बेटा के अगेंस्ट में या बेटी के अगेंस्ट में, या Wife हस्बैंड के अगेंस्ट में, और चिल्ड्रेन जो है अपने फादर के अगेंस्ट में फाइल कर सकता है। तो आज आप लोगों का कंफ्यूजन क्लियर हो गया कि ये तीनों का राइट होता है 125 CrPC में मेंटेनेंस क्लेम करने का। ठीक है, अब हम चलते हैं अमाउंट की बात करते हैं कि आखिर कितना तक अमाउंट दिया जा सकता है यदि पिटीशन फाइल करता है तो। वही आंसर रहेगा कि अमाउंट निर्धारित नहीं है। तो क्वेश्चन फिर उठता है कि सर तो निर्धारित कैसे करते हैं, कैसे डिसाइड करती है कोर्ट की कितना देना है। तो चलिए, इस पे काफ़ी कंफ्यूजन था और जब काफ़ी सारे केसेज आने लगे कोर्ट में तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट को अंत तक, अंततः आके जजमेंट देना पड़ा कि आखिर इसको निर्धारित कैसे किया जाए, कैसे डिसाइड किया जाए। तो उन्होंने Rajneesh versus Neha and others में जो जजमेंट पास किया था, जो जजमेंट आया था फोर्थ नवंबर 2020। इसमें उन्होंने पैरामीटर्स बताए थे कि इन इन पैरामीटर्स को फॉलो किया जाए जब भी मेंटेनेंस का पिटीशन आता है और उसका ऑर्डर पास करने से पहले। अब एक सेकंड में यहाँ पे पॉज करूंगा आप लोगों को कि मेंटेनेंस आखिर की कब कब दिया जा सकता है, कब किस स्टेज में। आज लगाएं तो क्या दो महीने बाद आएगा मेंटेनेंस? मेंटेनेंस कब से होता है? दो तरह का होता है। एक होता है जब प्रोसीडिंग स्टार्ट होता है, जब आपका पिटीशन डाले और प्रोसीडिंग चलता रहेगा तो उस बीच में भी मेंटेनेंस आपको इशू किया जा सकता है कोर्ट के द्वारा, उसको बोलते हैं एंट्रीम।
या एंट्री जो मिलेगा मेंटेनेंस। मान लीजिए कि फर्स्ट हेडिंग में ही आपने क्लेम किया और कोर्ट ने ऑर्डर कर दिया कि भाई इसको जो जब दोनों पार्टी अपीयर हुए हैं तो इसको जो है मेंटेनेंस आप देना शुरू कीजिए, ठीक है। और दूसरा होता है कि फाइनल, यानी सारा प्रोसीडिंग होगा, फिर यहाँ आके डिसाइड करेगी कोर्ट कि इतना रुपया मेंटेनेंस मंथली इसको पे किया जाएगा, पति के द्वारा Wife को या पिता के द्वारा बच्चों को या बच्चों के द्वारा उनके माता पिता को जो इन्फर्म है या ओल्ड एज में है, ठीक है। तो इन सारे चीज को देखते हुए डिसाइड होता है। अब आता है अमाउंट को डिसाइड कौन करेगा, मजिस्ट्रेट करता है, जहां पे आप क्या पिटीशन लगाते हैं मेंटेनेंस का। अब आइए पैरामीटर्स, पैरामीटर्स को निर्धारित करते हुए जो Rajneesh versus Neha and others के केस है उसमें ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कहा है इन इन पैरामीटर्स को फॉलो कीजिए और इसके रेशियो को डिसाइड कीजिए कि कितना दिया जाएगा। उसको डिसाइड करने में जो सबसे पहला उन्होंने बताया है वह बताया है positions and status of the parties, that mean both parties. यदि Wife जो क्लेमेंट क्लेम करती है कि इतना मेंटेनेंस चाहिए तो आप देखिए कि उसका स्टेटस क्या है, क्या पिटीशन फाइल करते वक्त वो जॉब करती है या पहले जॉब करती थी, उसका फैमिली बैकग्राउंड कैसा है, या उसके पास एसेट कितना है, या उसके नाम से कोई एसेट यानी शादी से पहले या क्या वो कुछ एसेट मूवेबल या इमूवेबल वो प्रॉपर्टी बना रखी है क्या, ये सारा चीज़ देखा जाता है। और उसका भी देखा जाता है, रिस्पोंडेंट का यानी पति का देखा जाएगा कि उसका स्टेटस क्या है, उसका पारिवारिक स्टेटस क्या है, उस पारिवारिक स्टेटस में संपत्ति में उसका कितना अधिकार है या क्या है, ये सारा चीज थोड़ा सा ये देखें। अब देखिए दूसरा रीजनेबल डिमांड। मान लीजिए हस्बैंड रेलवे में है और उसकी सैलरी जो है पचास हज़ार रुपया है और घर में माता पिता हैं और दो बच्चे हैं, तो क्या Wife क्या बोलेगी, चालीस हज़ार रुपये मुझे दे दीजिए, तो मैडम ये शायद नहीं मिलेगा, शायद के नहीं ही मिलेगा। तो अब ये देखिए डिमांड जो है वो रीजनेबल होना चाहिए, उतना ही मांगिए जितना में कि वो आप अपना भी परवरिश करे, बच्चों का भी करे, साथ ही साथ अपने माँ बाप का भी करे, जो पढ़ा लिखा हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, ओल्ड एज में है और वो इन्फॉर्म है, इन्फॉर्मेटिव वजह से वो अपना सर्वाइवल नहीं कर सकते हैं, पेंशनरी नहीं है वो, तो उनको बच्चों को करना पड़ेगा, ठीक है। तो यह डिमांड कैसा होना चाहिए, रीजनेबल होना चाहिए। Third, living separately with reasonable cause. यदि Wife आपसे अलग हो रही है, जो हमने लास्ट वीडियो में बताया था कि Wife चली गई मायके यह बोल के कि मुझे जो है आपके घर में इतना लोग खाना बनाना पड़ता, मैं बनाने के लिए सक्षम नहीं हूँ, मुझे सेपरेट रहना है और आप मेरा मेंटेनेंस मेरे मायके में भिजवा दीजिएगा। कई सारे केसेज हैं और कई सारे मैडम देख भी रही होंगे, तो यह केस उनको लग रहा होगा उनके रिलेटिव का या उनके आसपास में ऐसा है घटना कि मायके में पड़ी हुई है लेकिन उनको डिमांड क्या कर रही है कि मुझे यह मेंटेनेंस आप दीजिए या नहीं, तो वो डिपार्टमेंट में कंप्लेन भी करती हैं इसके रिगार्डिंग। तो वही है, आप यदि सेपरेटली रह रहे हैं तो सेपरेट रहने का जो रीजन है वो रीजनेबल होना चाहिए और इलॉजिकल रीजन से आप अलग हैं तो आपको नहीं दिया जाएगा। अब वही चौथा, क्लेमेंट्स सोर्स ऑफ अर्निंग। जो क्लेम करते हैं, मान लीजिए यहाँ Wife मांग रही है उसको क्लेमेंट बोलेंगे, उनका सोर्स ऑफ अर्निंग क्या है, क्या वो जॉब में है, यदि वो सिलाई मशीन चला रही हैं, दो बच्चे भी उन्हीं के पास हैं और उनका सैलरी चार हज़ार रुपया है, तो क्या वो सर पर ये अपना मेंटेनेंस करेगी? आंसर इज नो. तो वहाँ पे हस्बैंड को कोर्ट बोलेगी कि आप या तो अर्न कीजिए, या यदि आप सफिशिएंटली अर्न कर रहे हैं तो उसका एक सब्सटेंसिव अमाउंट जो है इनको दीजिए ताकि ये अच्छे से सर्वाइव कर पाए। ठीक है, तो अब आइए क्लेमेंट का देख लिए हम लोग सोर्स क्या है। यदि वो अर्न कर रही है तो क्या वो उसके कैपेबल है, क्या वो उसको सर्वाइवल करने के लिए वो अमाउंट सफिशियंट है? यदि है तो नहीं दिया जाएगा, है नहीं है तो उसको दिया जाएगा। ये बहुत कुछ देखा जाता है। या सोर्स ऑफ अर्निंग नहीं भी है तो क्या वो कमा सकती है, प्रोफेशनल डिग्री है तो कोर्ट बोलेगी मैडम कमाइए आप। ठीक है, अब आइए फिफ्थ वन, वो है number of persons entitled to get maintenance. Number of person entitlement किसका किसका था, हमने यहाँ बताया था, Wife, चाइल्ड और पेरेंट्स, इन सबों को देखा। और यह भी देखा जाएगा कि घर में कितने कितने सदस्य हैं जिसको कि इसको देना पड़ सकता है। मान लीजिए किसी के एक बच्चे ही नहीं है और Wife अलग रह रही है तो वहाँ पे इंटाइटलमेंट कम हो जाता है पर्सन। माँ बाप किसी किसी के फादर नहीं होते हैं तो मदर होते हैं, मदर होते हैं तो फादर नहीं होते हैं, तो वो सारा चीज़ देखा जाएगा कि कितने लोग हैं और उस अमाउंट को किस हिसाब से बांटें कि सबका मेंटेनेंस अच्छे से हो जाए। ठीक है, अब आइए sixth one, payment capacity of respondent, जिससे आप मांगने जा रहे हैं उसका कैपेसिटी क्या है, क्या वो टीचर है, क्या वो डॉक्टर है, क्या वो इंजीनियर है। जो हमने तीन रैंक बताया, तीनों का आपको पता है सैलरी का कितना डाइवर्सिफिकेशन होगा, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग क्या होगा, उसका अर्निंग कहाँ कहाँ से होता है, सारा चीज़ यहाँ देखा जाता है। क्या उसकी कैपेसिटी क्या है, उस कैपेसिटी के अकॉर्डिंग उसी रेशियो में उसको डिवाइड करके मेंटेनेंस दिया जाएगा किसको, Wife को। अब आइए एक इंटरेस्टिंग फैक्ट मैं आपको बताता हूं। इसी जजमेंट के दौरान ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने बताया था कि ये सब निर्धारित करते वक्त आप एक काम कीजिए, दोनों पार्टी के लिए मैंडेटरी बना दीजिए कि दोनों पार्टी एफिडेविट पे अपना डिस्क्लोज करे। क्या डिस्क्लोज करेगा, एसेट, इनकम और लाइबिलिटी। अब यदि कोई मेंटेनेंस का आप पिटीशन डालते हैं तो देखेंगे कि इसके बाद 2020 के इस जजमेंट के बाद दोनों पार्टी को एफिडेविट पे जो है अपना ये तीनों चीज डिस्क्लोज करना होता है। उसके बाद एसेट कितना है, चल और अचल संपत्ति, उसके बाद दोनों का सोर्स ऑफ इनकम है भी या नहीं है तो कितना है, और लाइबिलिटी। दोनों पार्टी को फॉर्म मिलेगा, दोनों पार्टी अपने अपना सारा डिटेल इसमें देंगे। एक चीज मान के चलिए, यदि यहाँ पे कोई गलत आप इंफॉर्मेशन देते हैं और अदर पार्टी एविडेंस देता है कि यह इंफॉर्मेशन सामने वाला पार्टी गलत दिया है, तो आप पे लीगल एक्शन भी लिया जा सकता है, क्योंकि आपने एफिडेविट पे दिया है। ठीक है, तो मेरा, मुझे लगता है कि मैं आप लोगों को समझाने में सफल हुआ हूं। यदि मेरा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा है तो प्लीज़ कृपया करके इसे औरों तक पहुंचाएं और औरों को समझाने में ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रहेगा और दाम्पत्य जीवन को स्मूथली चला पाएगा। तो कृपया करके मेरे वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दूसरों के साथ शेयर करें। जय हिंद एंड धन्यवाद।